Good evening friends, my name is Raj and you are watching your favourite channel Raj Technical Analysis. आज का डेट है 8 जुलाई 2022। आज हम लोग जिन शेयर्स के ऊपर हम बात करेंगे वो है indiabulls, कब इस पे एंटर करना चाहिए। डेफिनेटली इस शेयर पे बहुत लोग अभी लॉस पे होंगे और मैंने आप लोगों को हमेशा बताया हुआ है जो शेयर बहुत स्पीड से जा रहा है उसे पकड़ने की कोशिश मत कीजिए। जो लोगों ने मेरे वीडियोज़ रेगुलरली देखे indiabulls real पे सही टाइम पे बाइंग किया, सही टाइम पे सेल किया, शेयर बहुत ऊपर बढ़ रहा था तभी भी मैंने आप लोगों को कहा था कि बी अलर्ट, बट जिन लोगों ने मेरी बात मानी वो डेफिनेटली बचे और जिन लोगों ने नहीं सुनी होगी, नहीं देखा होगा वीडियो, ऑफ कोर्स इस शेयर पे लॉस पे रहेंगे। बात करेंगे welspun एंटर के बारे में, कब इस शेयर पे एंट्री करना चाहिए। HDFC bank, अगर आप मेरे वीडियो रेगुलरली देख रहे हैं तो इस शेयर पे अच्छा खासा प्रॉफिट लिया रहेगा आपने। फिर बात करेंगे एक्सिस बैंक, जो मैंने आपको पिछले बार भी कहा था कि बाइंग जोन पे है, अभी भी कहूँगा बाइंग जोन पे है, तो वीडियो पूरा देखिए। पूरा वीडियो देखेंगे तो आपको कहीं ना कहीं टिप्स मिलता है जो आपको शेयर एनालिसिस करने में काफ़ी मदद करता है। साथ में आप कोई भी कंपनी के ऊपर वीडियो बनवाना चाहते हैं तो जल्दी से मेरे कमेंट बॉक्स पे बताइए ताकि मैं उस पर जल्द से जल्द रिसर्च करके वीडियो बना सकूं। बट वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको भी रेगुलर अपडेट मिलता रहे। बट उसके लिए बेल नोटिफिकेशन ऑन करना बिल्कुल मत भूलिए। मेरे चैनल की यूएसपी है कि मैं आपको डेट के साथ वीडियो बनाता हूँ और आपको सही सपोर्ट और रेजिस्टेंस बताने की कोशिश करता हूँ। मेरे चैनल की दूसरी बड़ी यूएसपी ये है कि मैं यहाँ पे हर महीने आप लोगों के लिए मंथली प्रीव्यू अपडेटेड कराता हूँ। इससे जितने भी मेरे सब्सक्राइबर है अगर वो इन शेयर्स पे इन्वेस्ट कर रहे हैं या ट्रेड कर रहे हैं तो उनको रेगुलर बेसिस पे इन शेयर्स के सपोर्ट रेजिस्टेंस अपडेट होते रहते हैं। साथ में आप मेरी प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हैं, यहाँ पे भी मैंने आप लोगों के लिए कैटेगरी वाइज क्लासिफिकेशन किया हुआ है। अब बात करेंगे आज हम लोग जिन शेयर्स के ऊपर मंथली प्रीव्यू कर रहे हैं, बट उससे पहले आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पे जरूर देखिए जहां पिछले महीने इन्हीं चारों शेयर्स का मैंने मंथली प्रीव्यू किया था। बात करेंगे indiabulls real, indiabulls real company क्या करती है, कौन सी कैटेगरी में आती है, ये सारा इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पे जरूर देखिए। indiabulls real का मैंने लास्ट टाइम वीडियो बनाया था 29 मई 2022, जब इसकी क्लोजिंग हुई थी सेवेंटी थ्री रुपये फिफ्टी पैसे। Support one was sixty, support two seventy, support three eighty, resistance one ninety, resistance two hundred और रेजिस्टेंस थ्री था हंड्रेड एंड टेन का। indiabulls real आज के डेट पे 8 जुलाई 2022 इसकी जो क्लोजिंग है 62.30, सपोर्ट 140, सपोर्ट 250, सपोर्ट 360, रेजिस्टेंस 160। सो बहुत क्रूशियल होने वाला है indiabulls के लिए 60 का लेवल, रेजिस्टेंस 270 और रेजिस्टेंस 380 का हाईएस्ट अगर आप इसका देखेंगे 80 ही है और इसका इस महीने का जो लोएस्ट है 58 रुपीज़ है, जो कि ऑलमोस्ट सपोर्ट 1 है। indiabulls का लास्ट टाइम का आप देखना वीडियो कहाँ पे था उसका हाईएस्ट और मैंने आपको क्या दिया था रेजिस्टेंस। और जो मैं आपको हमेशा सिखाता हूँ रेजिस्टेंस अगर शेयर नीचे आ रहा है, अगर आपने सपोर्ट जोन पे बाई किया है तो डेफिनेटली सेल करना है और सपोर्ट पे आने तक का वेट करना है। बट अगर मार्केट गिर रहा है, शेयर गिर रहा है तो इट डजेंट मीन कि सपोर्ट 3 पे आए तो आपको सपोर्ट 3 पे आते ही बाई करना है। सपोर्ट 2 का वेट कीजिए, सपोर्ट 1 का वेट कीजिए। दैट्स एन अपॉर्चुनिटी जो मैं आपको हमेशा स्टॉक मार्केट टिप्स में भी बताता हूँ। पेशेंस बहुत इंपॉर्टेंट है, पेशेंस होना बहुत ज़रूरी है। रोज ट्रेड करना ज़रूरी नहीं है, बट जब भी ट्रेड करो सही ट्रेड करो और प्रॉफिट कमाओ।
बात करेंगे वेल्सपन एंटर के बारे में। वेल्सपन एंटर कंपनी क्या करती है, कौन सी कैटेगरी में आती है, ये सारा इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पे जरूर देखिए। वेल्सपन एंटर का मैंने लास्ट टाइम वीडियो बनाया था 29 मई 2022 को, जब इसकी क्लोजिंग हुई थी 91.70, सपोर्ट 1 was 70, support 280, support 390, resistance 190, resistance 200 and resistance 310। Welspun enter आज के डेट पे 8 जुलाई 2022 इसकी जो क्लोजिंग है 94.10 है, सेम सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस है। 200 डे ईएमए के ऊपर भी चल रहा है, बहुत अच्छी बात है। सपोर्ट 170, सपोर्ट 280, सपोर्ट 390, रेजिस्टेंस 190, रेजिस्टेंस 200 और रेजिस्टेंस 310 का हाईएस्ट अगर आप इसका देखेंगे 109.50 है और इसका इस महीने का जो लोएस्ट है 82.10। बात करेंगे वेल्सपन एंटर का, आप अगर इसमें भी देखेंगे तो सारे टारगेट अचीव है, जो रेजिस्टेंस 3 है। बट जो मैंने आपको हमेशा बोला, अगर मैं आपको सपोर्ट रेजिस्टेंस सेम देता हूँ, बहुत सिग्निफिकेंस है। आप देखिए 91 से 110 तक भी गया, almost you can say 109.50, but again 80 अभी आपको 94 के लेवल पे ही मिल रहा है, तो बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है वेल्सपन एंटर का 90 ज़रूर याद रखिए। मेरे सब्सक्राइबर्स ने काफ़ी इसके लिए मेरे को वीडियो बनाने को भी कहा था, रेगुलर मेल भी कर रहे हैं और अच्छे खासे प्रॉफिट में है। अगर जो मैंने मेल पे रिप्लाई किया वो उन्हें फॉलो किया है तो। बात करेंगे HDFC bank. HDFC bank company क्या करती है, कौन सी कैटेगरी में आती है, ये सारा इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पे जरूर देखिए। HDFC bank का मैंने लास्ट टाइम वीडियो बनाया था 29 मई 2022 को, जब इसकी क्लोजिंग हुई थी 1392.05, सपोर्ट 1 1200, सपोर्ट 2 1300, सपोर्ट 3 1400, रेजिस्टेंस 1 1500, रेजिस्टेंस 2 1600, रेजिस्टेंस 3 1700 का HDFC bank आज के डेट पे 8 जुलाई 2022 इसकी जो क्लोजिंग है 1397.10 है, सेम सपोर्ट है 1200 पे, 1300 पे दूसरा सपोर्ट, 1400 पे तीसरा सपोर्ट, बट रेजिस्टेंस 1 भी है 1400, तो रेजिस्टेंस 1 रेजिस्टेंस जो लेवल है 1400 का जो लेवल है वो बहुत इंपॉर्टेंट है HDFC bank के लिए। रेजिस्टेंस टू 1500 और रेजिस्टेंस 3 1600 का हाईएस्ट अगर आप इसका देख रहे हैं 1420.50 और इसका इस महीने का जो लोएस्ट है 1271.60 है, जो कि ऑलमोस्ट 52 वीक क्लोज है you can say. HDFC bank मैंने आपको हमेशा कहा है, अगर आप मेरे वीडियो रेगुलरली देख रहे हैं, जब इसने 52 वीक हाइज बनाया था तब भी आप अगर मेरे वीडियो देख रहे हैं, वहीं पे मेरा रेजिस्टेंस जोन था, रेजिस्टेंस थी, और वहां से उसने जो रिवर्सल लिया सपोर्ट पे आया। जो मैं आपको हमेशा हर वीडियो में ऑलमोस्ट बताता हूँ कि भाई 80% शेयर्स जो हैं वो सपोर्ट रेजिस्टेंस पे काम करते हैं। अगर आपने ये चीज़ सीखा तो डेफिनेटली आप प्रॉफिट अर्न करेंगे। और अगर आप रेजिस्टेंस पे बाई करने की गलती करते हैं, कोई भी शेयर हो, अगर आप रेजिस्टेंस पे बाई करेंगे, अगर उसने रिवर्सल लिया 80% शेयर्स लेंगे। आपने देखा भी है मार्केट में करेक्शन कुछ बोल के नहीं आएगा, कुछ भी हो सकता है, और आपको सपोर्ट पे आने तक का वेट करना है। अगर आपने रेजिस्टेंस पे एक सेल किया, अगर आपको याद होगा HDFC bank मैंने जो 2 लाख का पोर्टफोलियो की सीरीज बनाई थी उसमें 1422 पे लिया था, ऑलमोस्ट 1500 के लेवल पे बेचा था और उसके ऊपर गया था, और आज देखिए ये अगेन 1400 के लेवल पे ही मिल रहा है। इसके लिए मैं आपको हमेशा बोलता हूँ, जो मैं आपको हमेशा टिप्स में बताता हूँ स्टॉक मार्केट टिप्स पे, हमेशा उन चीज़ों का ध्यान रखिए। बात करेंगे एक्सिस बैंक। एक्सिस बैंक कंपनी क्या करती है, कौन सी कैटेगरी में आती है, ये सारा इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पे जरूर देखिए। एक्सिस बैंक का मैंने लास्ट टाइम वीडियो बनाया था 29 मई 2022 को, जब इसकी क्लोजिंग हुई थी 688.30।
Support one six hundred, support two six fifty, support three seven hundred, resistance one seven hundred, resistance two seven fifty और रेजिस्टेंस थ्री था एट हंड्रेड का। एक्सिस बैंक आज के डेट पे आठ जुलाई 2022 इसकी जो क्लोजिंग है six sixty nine point one five है। Support one six hundred, support two six fifty, support three seven hundred, resistance one seven hundred, resistance two seven fifty और रेजिस्टेंस थ्री एट हंड्रेड पे हाईएस्ट अगर आप इसका देख रहे हैं सिक्स नाइन्टी एट रुपीज़ है, जो कि ऑलमोस्ट सेवन हंड्रेड है। You can say support और रेजिस्टेंस अगर आप देखेंगे सेवन हंड्रेड ही दिया था और इसका इसमें का जो लोएस्ट है six hundred eighteen point two five है, जो कि है ऑलमोस्ट सपोर्ट वन के पास। जो मैं आपको हमेशा, अगर आप मेरे वीडियो रेगुलरली देख रहे हैं, एक्सिस बैंक का मैंने हमेशा बताया 600 से 650 उसका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन है। अगर यहाँ से अगर कोई भी बंदा बाई कर रहा है आराम से वेट कर सकता है जितना ऊपर जाता है, और अगर वहाँ से रिवर्सल लेता है तो आपको बेचना है। जो मैं आपको हमेशा बताता हूँ कि भाई सपोर्ट पे बाई करो। एक्सिस बैंक 800 तक गया था, जिन लोगों ने 600 पे लिया रहेगा वो 800 पे निकल सकते थे। आज अगेन अपॉर्चुनिटी थी। जिन लोगों ने 400 500 के लेवल पे लिया है वो तो आराम से होल्ड कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जो मैं आपको हमेशा बोलता हूँ सपोर्ट जोन अगर आप देख रहे हैं, अगर आपने सपोर्ट पे बाई किया, शेयर बहुत ऊपर गया, आप आराम से उसे होल्ड करके रखिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। टेन में से शायद एक दो शेयर ऐसे होंगे कि बहुत ऊपर जाने के बाद भी वो आपके सपोर्ट जोन पे आ जाएगा। बट डेफिनेटली अगर आप शॉर्ट टाइम ट्रेडर हैं, जो मैं आपको हमेशा सिखाता हूँ, प्रॉफिट बुक करना भी बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे सही टाइम पे बाई करना इंपॉर्टेंट है, उसी तरह सही टाइम पे सेल करना भी इंपॉर्टेंट है। तो उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे। अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। जैसे मैं आपको सपोर्ट कर रहा हूँ सही सपोर्ट और रेजिस्टेंस देकर, उस तरह आप भी मुझे सपोर्ट कीजिए, मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आगे आपके फैमिली फ्रेंड्स पे फॉरवर्ड कीजिए ताकि ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन उन तक भी पहुंच सके। Thank you so much, have a nice day.